हेलो, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, केम छो एंड कसा काय दोस्तों। मैं हूं आपका दोस्त Naman Gupta from Car Sonics, Minister Road, Hyderabad. And दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं about this amazing Venue vehicle. कोई लंबे चौड़े लिस्ट ऑफ एक्सेसरीज नहीं है दोस्तों, हमने डाले बहुत कुछ है, लेकिन मेरे आज के वीडियो में मैं आप लोग को मेन फोकस करना चाह रहा हूं about the best lighting upgrade जो हमने इस गाड़ी में करा है, एंड ऑब्वियसली द 360 camera जिसका सेटअप आपको ऑलरेडी दिखाई दे ही रहा होगा। तो दोस्तों आप सबसे पहले अगर देखोगे इस गाड़ी के अंदर जो हमने लाइटिंग अपग्रेड करी है, we have basically added a daytime running light above the headlight which is called the eyebrow DRL. ये आंखें हैं गाड़ी की तो ये आईब्रोज है उसके, तो the eyebrow DRL has been added up. Headlights को पूरी तरीके से अमेजिंग एक हाई फोकस लाइट्स डाले गए एंड ऑल्सो फॉग लाइट के अंदर ब्यूटीफुल LEDs डाले गए। तो आइए साइड एंगल से गाड़ी को देखिए एंड मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। दोस्तों अभी आप देख सकते हो गाड़ी पूरी तरीके से ऑफ है। ओके, मैं यहाँ पर सिर्फ गाड़ी स्टार्ट कर रहा हूँ, हेडलाइट्स आर टोटली ऑफ, मैं सिर्फ गाड़ी को स्टार्ट कर रहा हूँ। तो आप देख सकते हो ऊपर के तरफ में you have got this white colour light जो पूरी तरीके से इल्यूमिनेट हो चुकी है। इसके अंदर जो, अ, यू नो इसकी जो ब्राइटनेस है, इसकी जो कंटिन्यूटी है लाइट की, it is literally beautiful friends. इसके अलावा हम जब हमारी हेडलाइट स्विच ऑन करेंगे तो आप देख सकते हो नीचे ये DRL के साथ साथ ये प्रोजेक्टर लेंस के पीछे एक प्रॉपर वाइट कलर की Xenarc लाइट आ चुकी है। दोस्तों मैं ये मौका लेना चाहूँगा in the video to basically tell you why LEDs and why HIDs and why Xenarc light. Well basically दोस्तों LEDs are good अगर आपके गाड़ी के अंदर प्रोजेक्टर नहीं है। प्रोजेक्टर लेंस के पीछे LEDs will never work good, it is highly not recommended. मेरी चाहे 130 वाट के LEDs क्यों ना हो, प्रोजेक्टर के पीछे LEDs का फोकस इज जीरो। बट अगर आपका प्रोजेक्टर लेंस है तो उसके पीछे you have got two options, HID और Xenarc. Xenarc light is a premium HID kit. आज जो नॉर्मल HIDs होते हैं उनमें ड्रॉबैक क्या होता है, ऑन होने के लिए 10 से 12 सेकेंड टाइम लेते हैं, पानी वगैरह में वाटर वॉश में दे गेट स्पॉइल्ड इजीली, या, uh, you know, uh, the life of those lights are not very long lasting. On the other hand हमारा ये जो Xenarc लाइट है, they boot up from 0 to 100 in less than 4 seconds. IP67 waterproof lights है दोस्तों। एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसका जो एवरेज लाइफ है, it the company says is around 2 to 3 years bare minimum.
तो this is basically the most valuable information I think which needed to be shared with you guys. तो इतना याद रख लेना, प्रोजेक्टर है तो नो LED, प्रोजेक्टर नहीं है तो सिर्फ LED है, as simple as that. Okay, अब हमारे ये जो प्रोजेक्टर लेंस है इसमें तो हमने Xenarc लाइट डाल दी है, कम क्लोजर। इसके बाजू आपको एक टर्निंग लाइट दिखेगा दोस्तों in the same headlight on the side over there. तो बेसिकली मेरा जब स्टीयरिंग को मैं राइट साइड टर्न करूंगा तो you can see that that is also getting brighten up, and उसमें because there is no projector, LED है तो हमने उसमें डाले हैं, सॉरी रिफ्लेक्टर है तो हमने उसमें डाले हैं LEDs। दोस्तों 110 वाट के LEDs डाले गए हैं उसमें। Focus wise, throw wise pretty good and on होते ही ज़बरदस्त लुक दे ही देते हैं। तो when my steering is turning toward the centre again they will get switched off, and जब स्टीयरिंग राइट में जाएगा तो ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। That is a by default feature of this Venue vehicle. इसके अलावा नीचे जो फॉग लाइट है उसमें भी हमने proper high focused LED lights डाले हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि नमन भाई इधर प्रोजेक्टर दिया है तो वाई LED. भाई फॉग लाइट के अंदर चाहे आपका प्रोजेक्टर हो या चाहे आपका रिफ्लेक्टर हो, VENUE का ये जो है you can not consider it as a projector at all. It is a 2 inches lens जो गाड़ी के साथ बाय डिफॉल्ट आ रहा है, उसके अंदर HID फिट होती ही नहीं है। तो हमने उधर नीचे भी 110 वाट के LEDs डाले हैं। दोस्तों ऑब्वियसली डे टाइम है, I had tried my best customer को पूछने के लिए to leave the vehicle for a couple of hours, but he had some other commitments, तो इसीलिए हम आपको इसका फोकस रोड पे नहीं दिखा पा रहे हैं। बट ट्रस्ट मी, इसका जो फोकस है, इसका जो थ्रो है रोड पे, आप आंख बंद करके दिला सकते हो, दैट इज माई गारंटी। अगर समझ नहीं आ रहा है सीधा बोलना नमन भाई मुझे इसका फोकस समझ में नहीं आ रहा है, and I will assure you वो मौका आएगा ही नहीं। आई कैन बेट ऑन, मतलब उतना कॉन्फिडेंस से बोल रहा हूँ दोस्तों। ये तो हो गई अब लाइटिंग की बात। आइए गाड़ी के अंदर मैं आप लोग को बताता हूँ अबाउट द 360 camera जो हमने इसमें डाला है। वेल फ्रेंड्स, आप देख सकते हो कि हमने इसके अंदर कोई सिस्टम वगैरह चेंजेस नहीं करे। It is the same stock system over here, just have a look at it. Company का वही सिस्टम है, सिस्टम में कोई चेंजेस करे नहीं गए हैं। बट हम जब पहले रिवर्स गियर डाले करते थे तो इसके अंदर सिर्फ रिवर्स व्यू आता था। अभी मैं जब रिवर्स गियर डाल रहा हूँ तो आप देख सकते हो my screen is getting divided in two halves. This is my reverse view over here and this is the bird view. मैं रिवर्स गियर से हटा रहा हूँ तो ये फ्रंट व्यू आ चुका है। It will last there for a couple of seconds and then back to the original display. Simple. मैं कभी भी ड्राइव करते वक्त यहाँ पर राइट इंडिकेटर अगर डालता हूँ तो आप देख सकते हो सिस्टम के अंदर मुझे राइट साइड का पूरा व्यू दिखाई दे रहा है। You can see the tyre turning over there.
That is the kind of clarity it comes. Indicator हटते ही again front view for a couple of seconds and then back to the original display. That's it. Same ways left indicator डालूंगा तो लेफ्ट साइड का पूरा व्यू आ जाएगा। इंडिकेटर हटते ही front view for a couple of seconds and then back to the original display. But friends, आप अगर एक चीज़ नोटिस करो तो ये जो बर्ड व्यू है it is in a very abrupt shape, मतलब बहुत ही ज़्यादा क्रुकेड। इनफैक्ट मेरे जो यहाँ पर मैट्स बिछे हैं, आप देख सकते हो कि मैट्स ऑलरेडी नीचे बिछे हुए हैं, बट इधर लेफ्ट साइड में दिखाई भी नहीं दे रहे हैं। That is because the cameras are not calibrated properly. तो अभी हम इसी सेम सेटअप में कैलिब्रेशन होने के बाद आप लोग को बताएंगे कि इसका व्यू कैसा आ रहा है। तो दोस्तों अभी हमने कैलिब्रेशन भी पूरी तरीके से कर चुका है complete, and just have a look at this setup right now. How amazing is it looking? This is one of the finest and the perfect calibration जो आज तक मैंने करा है दोस्तों। मतलब ये जो अभी मैट्स आपको दिखाई दे रहे हैं, थोड़े सेकंड्स पहले रिवाइंड करके देखना पहले किस तरीके से दिखाई दे रहे थे। दैट वाज बिकॉज इसका कैलिब्रेशन टेक्निक बहुत ही ज़्यादा ख़राब किया गया था। But right now you can see this dog walking also on it, कितना ज़्यादा परफेक्ट इसमें दिखाई दे रहा है। That is the kind of calibration I basically prefer doing. Reverse gear से हटाते ही सेम फ्रंट व्यू आ रहा है दोस्तों। राइट इंडिकेटर डालते ही राइट व्यू, लेफ्ट इंडिकेटर डालते ही left view. That is all working perfectly right. This calibration has actually taken away the entire show. लेकिन हमारा ये जो 360 सेटअप है दोस्तों, it is not restricted only to individual views और द बर्ड व्यू। हमारा ये जो 360 सेटअप है, ये अपन गाड़ी जैसा ड्राइव करेंगे, गाड़ी के चारों तरफ रिकॉर्ड भी करते रहेगा। तो कल के दिन कुछ भी एक्सीडेंट या कुछ भी अगर कोलिजन होता है, हम इसी कंपनी के टच स्क्रीन सिस्टम में रिवाइंड करके प्ले करके देख सकते हैं। हाउ कूल इज दैट? मतलब technology, innovation, accuracy, safety, security, सब चीज़ हमें ये सेटअप देता है। Isn't it cool friends? तो दोस्तों अगर आप लोग को भी हमारा ये short and sweet video about the best upgradations of lights and 360 camera पसंद आया हो तो what do you have to do? Just press the like button over there. Comment section में ज़रूर बताना आपको किस तरीके से लगा हमारा ये सेटअप। एंड यस, अगर आप चाहते हो आपकी भी गाड़ी एक्सेसराइज हो, all you have to do is drop in at Car Sonics located at Minister Road, Secunderabad, and we can get your car accessorized too. दोस्तों जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, because the more you guys subscribe, the more will I get motivated to show you amazing accessories every day. This is Naman Gupta here signing off for Car Sonics, Minister Road, Hyderabad. Thank you so much friends.